प्रित्वी उतने ही संपत्ति उत्पन्न करती है जितनी उसके पुत्रों के लिए नितांत आवशक है। इस अनुदान को सभी लोग सहोतर भायों की तरह मिल बाट कर खाएं, तो सबकी जीवन यात्रा सुख पूर्वक चलती रह सकती है। और बचा हुआ समय मानवी जीवन के महान उद्देशों के पूर्थी में लग सकता है। सुख शांती का वादावरण इसी नीती को अपनाये रखने में बना रह सकता है। पंडित श्री रामशर्मा आचारिया। पुस्तक का नाम दो घिनोने मुफ्तखोर कामचोर। और भगवान हमें निर्धन ही रखना जाता है। सिध्धान दता तो ऐसा नहीं है क्योंकि भगवान में मनुश्य को अपनी सर्वुत्तम कृति के रूप में शजा है। वह किसे भी स्थिति में नहीं चाहेगा कि उसका पुत्र, रोटी और कपड़े के पीछे ही अपना अमूले जीवन बरबात कर दे। जीवित रहने के साधन जुटाने में ही उसका जीवन चक्र पुरा हो जाए। लौकिक पिता भी जब अपनी संतान को दीन, हीन, निर्धन बने रहने नहीं देना चाहता। तो अलौकिक और सांसारिक पिता से सभी बातों में श्रेष्ट परमपिता अपनी संतान को दीन, हीन देखना क्यों पसंद करेगा। तो गरीवी से छुटकारा पाने का क्या उपाय है? स्वेट मार्टन ने गरीवी से मुक्ति पाने के लिए तीन साधन प्रमुक रूप से पता है मन से गरीवी को भगा कर पूरे प्राण से सम्रिथी को पुकारना कठोर शम और उपारजन एवं व्याय का संतुलन ये तीन उपाय ऐसे हैं जिन्हें उप्योग में लाकर सम्रिथी का स्वागत किया जा सकता है उसे निमंत्र दिया जा सकता है इस सम्मंद में प्रस्तुत पुस्तक अनेक उदाहरन देखर समझाती है कि महनस से धन कमाया जा सकता है परन्तु फोकट के धन की आशा करना यर्थ है, प्रगर्ति के विरुत है, संसार की स्वस्त अर्थ परंपरा यह है कि हर व्यक्ति कठोर शारिरिक और मानसिक श्रम करें और उस न्यायो पारजित धन से अपनी उचित आवशकता पूरी करने की अत्रिक्त लोग पंगल के लिए अनुदान प्रस्तुत करें, लेखक कहते हैं कि उपारजन कठो श्रम और न्याय रिदि के आधार पर होना चाहिए, प्रकर्ति परमेश्वरी को दो प्रवर्तियां कती पसंद नहीं, एक मुफ्त खोरी, दूसरी काम चूरी, औसत मनुश्य की तरह श्रम पूर्वक एवं संयम पूर्वक निर्वाह करके जो शेस पस्ता है उसे परमार्थ प्रयोजन में लगाते रहना चाहिए, और जित्त इसी में हैं, अनेती से उपारजन, लोभवश संग्रह, विवेक दृष्टि से हे ही कहा जा सकता है, इसी प्रकार बिना श्रम उपारजत संपत्ति क उप्यों की ललक भी नीत युक्त नहीं है, पुस्तक के कुछ अंश, अकस्मात विपुल मात्रा में धन संपत्ति प्राप्त कर लेने के लालज में, जाने कितने रिक्ती अब तक भारे प्रयत्त करते रहे हैं, और हताश होते रहे हैं, इन मैंसे सफलता तो कदाचित ही किसे को मिली होगी, पर पश्चा तब अनेकों को करना पड़ता है, कहीं स्वर्ण राशे छिपी भी है, तो प्रकरती यह नहीं चाहती, कि वहाँ सहज ही किसी ऐसे व्यक्ति के हाथ लग जाए, जो मुफ्त खोरी का लाब उठा कर गुलचर्रे उड़ाए, और घर परिवार वाल को सरप्रधान पांच प्रमुक पात्वकों में से एक माना है, और सो हातों से कमाने के साथ साथ हजार हातों से दान करने का सतकारियों के लिए समाज को लोटा देने का निर्देश किया है, औसत मनुश्य की तरहा शम पूर्वक एवं सहियं पूर्वक निर्वाह करके तो श संग्रह का अवसरी ना आने पाई और चित्य इसी में है अनीती से उपार्चन लोगवश संग्रह सामईक आवशक्ताओं के पूर्थी में न लगा कर उसे उत्तराधी कारी के लिए जमा करने के लिए दाहों पर रख देना विवेग दिश्टि से है यही कहा जा सकता है फलता फूलता वही धन है जो परिश्टम और इमानदारी के साथ कमाया जाए सर्था और सत्परिणाम उत्पन्य करने के ख्षमता भी उसी में होती है उदार मनुष भले ही धन, विद्या, पल, वैभाव कुछ भी उपार्जित करें पर उनका लक्ष यही रहता है कि इसे लोकमंगल के लिए खर्च किया जाए ऐसे ही मनुष धर्थी के देवता कहलाते हैं और युग युगांतरों तक सराहे जाते हैं खजाना पाने का मन हो तो उसे व्यक्तित्व के श्रेश्ट उप्योगों के उपाय द्वारा ही ढूडने और पाने का निश्य करना चाहिए इस मार्ग पर चलते हुए इतनी बड़ी-बड़ी सफलताएं मिल सकती हैं जिनका खजाना ठूडने वाले कलपना भी नहीं कर सकते हैं बुस्तक के कुछ बिंदू परिश्रम के बिना धना कांग्षा प्रकर्ति को पसंद नहीं अनावश्यक धन संग्रह विपत्ति उत्पन करता रहेगा मुफ्त खोरी सदा अनिश्ट प्रेणाओं की जननी धन सम्रति के लिए सही कदम उठाएं इतने पाव पसारिये जितनी चादर होए करता रहेगा विपत्त प्रेणाओं का बिंद अ प्रेणाओं की जननी शादर होए